नमस्कार दोस्तों, welcome direction_study_point, मैं हूं सौरभ शुक्ला। दोस्तों इस वीडियो में जो आपकी लखनऊ विश्वविद्यालय के बीएड के प्रथम सेमेस्टर के एग्जाम हो रहे हैं उसका जो है आज हम शिक्षा के मनोवैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य का यूनिट वन के पूरे जो है सौ क्वेश्चन इस वीडियो में लेकर आए हैं। देखिए आज जो, यानी कि चौबीस जुलाई को आपका शिक्षा के दार्शनिक एवं समाजशास्त्री परिप्रेक्ष्य का एग्जाम हुआ है और आपको जो है अस्सी क्वेश्चन एग्जाम में मिलते हैं और वहाँ से जो है मात्र आपको चालीस क्वेश्चन करने होते हैं। अस्सी में से मात्र चालीस प्रश्न करने, जिन लोगों ने आज है जो है एग्ज़ाम दिया होगा दोस्तों वो खुद अच्छे से जानते होंगे कि जो है मैंने जो क्वेश्चन करवाया था उसमें मैक्सिमम क्वेश्चन जो है वहीं से आ गए थे। यानी कि अगर आप वीडियो देखते हैं तो आपको जो है चालीस में से जो है चालीसों क्वेश्चन आप जो है एग्जाम में हंड्रेड परसेंट जो है सही कर कर आएंगे। और जिन लोगों ने आज एग्जाम दिया है वो कमेंट करके बता भी सकते हैं कि उन लोगों ने जो है कितने प्रश्न सही किए। देखिए चालीस क्वेश्चन सिर्फ करने हैं आपको और अस्सी क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा, तो अस्सी में से आप चालीस क्वेश्चन आराम से कर सकते हैं। और देखिए हर यूनिट से जो है बीस क्वेश्चन आते हैं, हर यूनिट से बीस क्वेश्चन यानी कि अस्सी क्वेश्चन हो गए। और निश्चित तौर पर अगर आप पढ़ेंगे तो आपको सौ क्वेश्चन में से सिर्फ बीस क्वेश्चन फंसना है और करना है आपको दस। तो देखिए बाहर से कहाँ से आएगा, इतने में से ही आएगा, आप आराम से कर ले जाएंगे। तो आइए शुरू करते हैं। इस वीडियो में जो है यूनिट वन के सौ क्वेश्चन देखने वाले हैं। देखिए मैं चारों यूनिट जो है आज और कल में कवर करवा दूंगा, परसों आपका एग्जाम है, कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं होगा। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। आपको करना क्या है, वीडियो को शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो के बाद जो है कैसा लगता है कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। तो देखिए पहला प्रश्न क्या है, शिक्षा मनोविज्ञान की उत्पत्ति मानी जाती है कब से? तो देखिए शिक्षा मनोविज्ञान की उत्पत्ति आप एकदम सीधे सीधे उन्नीस सौ याद रखिए, उन्नीस सौ ईस्वी से जो है शिक्षा मनोविज्ञान की उत्पत्ति मानी जाती है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। दूसरा है शिक्षा मनोविज्ञान का केंद्र क्या है? तो देखिए शिक्षा मनोविज्ञान का जो केंद्र होता है वो चाइल्ड यानी कि बालक होता है। बिल्कुल ईजी क्वेश्चन है, बालक, ऑप्शन नंबर ए। तीसरा है शिक्षा मनोविज्ञान शैक्षिक विकास का क्रमिक अध्ययन है। तो देखिए बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, जो शिक्षा मनोविज्ञान शैक्षिक विकास का क्रमिक अध्ययन ये कहा है जे एम स्टीफन ने। स्टीफन का नाम याद रखिए, स्टीफन क्रमिक। अगला है चौथा प्रश्न, शिक्षा मनोविज्ञान की औपचारिक आधारशिला रखी गई थी। तो देखिए औपचारिक आधारशिला अठारह सौ नवासी याद रखिए, अठारह सौ नवासी औपचारिक आधारशिला, और इसकी जो उत्पत्ति मानी जाती है वो उन्नीस सौ मानी जाती है। आधारशिला तो मान लीजिए कि ग्यारह साल पहले हो गया था, लेकिन इसकी जो शिक्षा मनोविज्ञान की उत्पत्ति मानी जाती है वो उन्नीस सौ और आधारशिला अठारह सौ नवासी। पांचवा प्रश्न देखिए क्या है, शिक्षा मनोविज्ञान की औपचारिक आधारशिला किसके प्रयासों से अठारह सौ नवासी में रखी गई? तो स्टेनले हॉल, स्टेनले हॉल के प्रयासों द्वारा अठारह सौ नवासी में इसकी औपचारिक आधारशिला रखी गई थी। अगला प्रश्न देखिए, छठा प्रश्न, शिक्षा मनोविज्ञान व्यक्ति के जन्म से वृद्धावस्था तक सीखने के अनुभवों का वर्णन और व्याख्या करता है। तो देखिए जहां पर जन्म से वृद्धावस्था है वहां पर क्रो एंड क्रो याद रखिए, क्रो मतलब एक, क्रो मतलब जन्म, एक क्रो मतलब वृद्धावस्था, क्रो एंड क्रो जन्म से वृद्धावस्था, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। सातवां प्रश्न है, शिक्षा मनोविज्ञान का वर्तमान स्वरूप कैसा है? तो शिक्षा मनोविज्ञान का जो वर्तमान स्वरूप है वो बहुत ही व्यापक हो चुका है, ऑप्शन नंबर बी व्यापक। आठवां प्रश्न है, गैरिसन के अनुसार शिक्षा मनोविज्ञान का उद्देश्य क्या है? तो देखिए गैरिसन के अनुसार शिक्षा मनोविज्ञान का उद्देश्य हो जाएगा व्यवहार का ज्ञान। क्या हो जाएगा? गैरिसन व्यवहार का ज्ञान।
दसवां प्रश्न है, शिक्षा मनोविज्ञान की विषय सामग्री का संबंध किस आ, क्या है? तो देखिए शिक्षा मनोविज्ञान की विषय सामग्री का संबंध सीखने से है। शिक्षा मनोविज्ञान का संबंध ही सीखने से है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? सीखना, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला है, शिक्षा मनोविज्ञान अध्यापकों की तैयारी की आधारशिला, यह कथन किसका है? तो शिक्षा मनोविज्ञान अध्यापकों की तैयारी की आधारशिला, ये कथन है स्किनर का। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। अगला है, शिक्षा मनोविज्ञान शाखा है किसकी? तो शिक्षा में मनोविज्ञान जो है यह मनोविज्ञान की ही एक शाखा है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला है, नैदानिक विधि का दूसरा नाम क्या है? तो नैदानिक विधि का दूसरा नाम ही उपचारात्मक विधि है। क्या नाम है? नैदानिक विधि का दूसरा नाम उपचारात्मक विधि है। अगला प्रश्न है, विकासात्मक विधि को क्या कहते हैं? तो विकासात्मक विधि को जेनेटिक विधि कहा जाता है। क्या हो जाएगा? विकासात्मक जेनेटिक। अगला है, मनोविश्लेषण विधि के जन्मदाता कौन माने जाते हैं? तो मनोविश्लेषण विधि के जन्मदाता माने जाते हैं सिगमंड फ्रॉयड। ऑप्शन नंबर हमारा ए, सिगमंड फ्रॉयड। अगला देखिए सोलहवां प्रश्न, किस विधि में प्रयोग के दौरान व्यक्ति का मस्तिष्क दो भागों में विभाजित हो जाता है, जिसमें एक भाग निरीक्षण करता है और दूसरे का निरीक्षण किया जाता है? तो ऐसा कब होता है? देखिए अंतर्दर्शन विधि में क्या होता है कि जो व्यक्ति का मस्तिष्क है वो दो भागों में बढ़ जाता है, यानी कि एक जो मस्तिष्क का भाग वो निरीक्षण करता है और दूसरा का जो है निरीक्षण किया जाता है। तो सी ऑप्शन हमारा अंतर्दर्शन विधि करेक्ट हो जाएगा। बालक का विकास प्रारंभ होता है किस अवस्था से? तो देखिए गर्भावस्था से ही बालक का विकास प्रारंभ हो जाता है और विकास जो है जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है। क्या है? विकास जो है जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया होती है और इसका प्रारंभ जो है गर्भावस्था में ही हो जाता है। अगला अठारहवां, गर्भाधान काल की अवस्था नहीं होती। देखिए भ्रूणावस्था, डिंब और बीजकरण जो है सब गर्भाधान की अवस्थाएं हैं, लेकिन जो शैशवावस्था है यह गर्भाधान की अवस्था नहीं है, तो डी ऑप्शन करेक्ट होगा। उन्नीसवां प्रश्न है, बालक का विकास वंशानुक्रम व वातावरण का क्या है? तो देखिए जो बालक का विकास होता है वह वंशानुक्रम और वातावरण का योगफल होता है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। बीसवां प्रश्न है, विकास के संबंध में गलत कथन कौन सा है? तो देखिए जो विकास है यह एक सार्वभौमिक प्रक्रिया है, यूनिवर्सल है, बिल्कुल सही है। विकास हमेशा सिर से पैर की ओर होता है, बिल्कुल सही है, और यह वर्तुलाकार गति में होता है, सही है। गलत कथन कौन सा है कि ये लिखा है कि सामान्य से विशिष्ट की ओर जो है ये आपका गलत है। इक्कीसवां प्रश्न है, बालक का विकास होता है किस प्रकार से? सिर से पैर की ओर। देखिए सबसे पहले सिर का विकास होता है फिर पैर, तो सिर से पैर की ओर जो है बालक का विकास होता है। बाईसवां प्रश्न है, गर्भ में सर्वप्रथम किस अंग का निर्माण होता है? तो गर्भ में सर्वप्रथम जो है सिर का निर्माण होता है। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पर ए करेक्ट होगा। दूसरा है, बाल विकास बालक के व्यवहार का कैसा अध्ययन है? तो बाल विकास बालक के व्यवहार का वैज्ञानिक अध्ययन है। सही आंसर क्या हो जाएगा? बालक के विकास का वैज्ञानिक अध्ययन है।
चौबीसवां प्रश्न है, विकास लयात्मक होता है, समान नहीं, यह कथन किसका है? तो देखिए याद कैसे रखना है आपको, लयात्मक वर्ड पकड़िए आप, लयात्मक को लॉक कर दीजिए। क्या करना है, लयात्मक को लॉक कर देना है। तो लयात्मक आप देखते ही लॉक कर देंगे तो एकदम हरलॉक करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो लयात्मक होता है, समान नहीं, किसने कहा था? हरलॉक ने कहा था कि विकास लयात्मक होता है, हर, आ, समान नहीं। तो लयात्मक को लॉक करना है। पच्चीसवां प्रश्न है, वृद्धि एवं विकास का मुख्य सिद्धांत क्या है? तो वृद्धि यानी कि ग्रोथ एंड डेवलपमेंट का जो मुख्य सिद्धांत है वह है कि वैयक्तिक भिन्नता का सिद्धांत, यानी कि वैयक्तिक भिन्नता का सिद्धांत, इंडिविजुअल डिफरेंस का सिद्धांत जो है यह वृद्धि एवं विकास का प्रमुख सिद्धांत है। छब्बीसवां है, वृद्धि व विकास को प्रभावित करने वाले प्रमुख कारक कौन से हैं? तो factors affecting the growth and development, वंशानुक्रम व वातावरण हो जाएगा, बुद्धि व लैंगिक अंतर, पौष्टिक आहार, तीनों यानी कि उपर्युक्त सभी जो है आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। सत्ताईसवां प्रश्न है, सभी बालक जन्म के समय समान होते हैं, कैसे याद रखना है? देखिए बालक, बालक को हम सन बोलिए यहाँ पर, बस बालक को क्या, क्या बोलना है? सन। बालक को क्या बोलना है? सन। तो वाटसन। तो सन कैसे होते हैं? सभी जन्म के समय समान होते हैं, सबका सन जो है, सबके सन जो बच्चे हैं जन्म के समय समान होते हैं, तो सन से वाटसन हो जाएगा, सी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला है देखिए क्रो एंड क्रो का क्या था? देखिए लॉक वाला आप कैसे याद रखेंगे, हरलॉक ने क्या कहा था कि हरलॉक ने यहाँ पर देखिए हरलॉक वाला एक क्वेश्चन आया था कि विकास लयात्मक होता है, तो लयात्मक को लॉक करना है, लयात्मक को लॉक करना है। क्रो एंड क्रो क्या हो जाएगा, जन्म से वृद्धावस्था तक जो है, जन्म से वृद्धावस्था तक जो है विकास की प्रक्रिया चलती रहती है। और वाटसन क्या हो जाएगा, सन, यानी कि बालक जन्म के समय समान होते हैं। अगला अट्ठाईसवां, बाल विकास का विषय क्षेत्र संबंधित है किससे? तो बाल विकास का जो विषय क्षेत्र है वह शिक्षा मनोविज्ञान से संबंधित है। ऑप्शन नंबर बी शिक्षा मनोविज्ञान से संबंधित है। उनतीसवां प्रश्न है, अभिवृद्धि में किसमें परिवर्तन होता है? देखिए अभिवृद्धि मतलब ग्रोथ हो गया, तो जो ग्रोथ होता है उसमें आकार में और परिमाण में वृद्धि होती है। ग्रोथ का मतलब क्या होता है, शरीर का आकार बढ़ता है और शरीर का परिमाण बढ़ता है। और जो हमारा विकास होता है उसमें आकार परिमाण में गुणात्मक परिवर्तन भी होता है। सी ऑप्शन हमारा यहाँ पर करेक्ट होगा। अगला है, विकास कभी न समाप्त होने वाली प्रक्रिया है। यह विचार किससे संबंधित है? देखिए निरंतरता का सिद्धांत, यानी कि प्रिंसिपल ऑफ कंटिन्यूटी। जो विकास है ये कंटिन्यू रहती है, कभी खत्म नहीं होती, हमेशा चलती रहती है। तो ये निरंतरता का सिद्धांत जो है यहाँ पर हो जाएगा। इकतीसवां है, व्यक्ति के जीवन में एक निश्चित समय में परिवर्तन को क्या कहते हैं? तो व्यक्ति के जीवन में जब एक निश्चित समय में जो परिवर्तन होता है उसे हम ग्रोथ है यानी कि वृद्धि कहते हैं। क्या? ग्रोथ यानी कि वृद्धि। बत्तीसवां प्रश्न है, विकास का सिद्धांत नहीं, देखिए व्यक्तिगत भिन्नता का सिद्धांत है, सतत विकास का सिद्धांत है, समान प्रतिमान का सिद्धांत है। देखिए सामाजिक प्रक्रिया का सिद्धांत जो है यह विकास का सिद्धांत नहीं है, तो ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ पर करेक्ट होगा। अगला है तैंतीसवां, किस नियम के अनुसार बालक अपने माता पिता के विशिष्ट गुणों को ग्रहण करते हैं? तो प्रत्यागमन के सिद्धांत नियम के द्वारा जो है बालक अपने माता पिता के विशिष्ट गुणों को ग्रहण करते हैं। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा।
अगला प्रश्न है चौंतीसवां, जीवन पर्यंत चलने वाली क्रमिक एवं प्रगतिशील श्रृंखला को क्या कहते हैं? तो देखिए विकास जो है जीवन पर्यंत चलता है, तो जीवन पर्यंत चलने वाली क्रमिक एवं प्रगतिशील श्रृंखला जो है हमारी विकास यानी कि डेवलपमेंट हो जाएगी। अगला है, वृद्धि एवं विकास एक दूसरे के पूरक होते हैं। क्या होते हैं? वृद्धि एवं विकास एक दूसरे के पूरक होते हैं। मानव विकास क्या होता है? तो मानव विकास गुणात्मक एवं मात्रात्मक दोनों होता है। देखिए जो ग्रोथ होता है, ग्रोथ केवल मात्रात्मक होता है यानी कि आकार में और परिमाण में वृद्धि होती है, लेकिन जब मानव का विकास होता है उसमें उसके गुण और मात्रा दोनों में परिवर्तन होता है, तो गुणात्मक और मात्रात्मक परिवर्तन विकास होता है। सैंतीसवां है, किस मनोवैज्ञानिक के अनुसार विकास एक सतत और क्रमिक प्रक्रिया है? तो सही आंसर क्या हो जाएगा थर्टी सेवन नंबर का, विकास सतत एवं क्रमिक जो अगर आएगा तो आपको स्किनर का नाम याद रखना है। देखिए कैसे याद रखना है, देखिए एक यहाँ पर आप ऐसे भी याद रख सकते हैं, विकास सतत और क्रमिक क्या हो जाएगा, तो स्किनर से कैसे याद रखना है, देखिए स्किनर, देखिए स्किनर का पहला स निकाले तो सतत लगा दीजिए, स्किनर से क्या हो जाएगा सतत, और क से क्या हो जाएगा क्रमिक, तो सतत और क्रमिक यानी कि स्किनर, सतत और क्रमिक, स्किनर करेक्ट हो जाएगा। हरलॉक वाला तो आपको या, याद हो ही गया होगा। अगला देखिए चौंतीस अड़तीसवां प्रश्न, वृद्धि व विकास को प्रभावित करने वाले प्रमुख कारक कौन से हैं? तो वृद्धि और विकास को प्रभावित करने वाले कारक में वंशानुक्रम व वातावरण, पौष्टिक आहार और बुद्धि व लैंगिक अंतर, ये सभी आ जाएंगे। तो उपर्युक्त सभी ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। विकास के संबंध में गलत कथन कौन सा है? तो देखिए विकास सतत प्रक्रिया है, सही है। सिर से पैर की ओर होती है, सही है। जीवन पर्यंत चलती है, सही है। वर्तुलाकार गति यहाँ पर हमारा गलत है, तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। चालीसवां है, किसने बाल्यावस्था को प्रतिद्वंदिता का काल कहा है? देखिए प्रतिद्वंदिता बहुत आसान से है, कैसे याद करेंगे? देखिए किल पैट्रिक लिखिए यहाँ पर, पहले ऑप्शन क्या हो जाएगा किल पैट्रिक। देखिए याद मैं करवा दूंगा, आपको याद हो जाएगा। किल पैट्रिक को प्रतिद्वंदिता कैसे याद रखना है? देखिए प्रति, देखिए पैट्रिक का प निकालिए और जो ट पे र की मात्रा लगी उसको आप प्र जोड़ लीजिए, तो किल पैट्रिक का प बस निकालिए, तो पैट्रिक से पैट्रिक में प्रतिद्वंदिता जोड़ दीजिए, किल पैट्रिक, पैट्रिक प्रतिद्वंदिता, पैट्रिक प्रतिद्वंदिता, बस ऐसे याद रखिए। बस वहाँ पर आपको एक कीवर्ड पकड़ना है, आपका आंसर आ जाएगा पैट्रिक प्रतिद्वंदिता। किसने बाल्यावस्था को अनोखा काल कहा है? तो कोल व ब्रूस ने, कोल ने काल कहा है, कोल ने अनोखा काल कहा है बाल्यावस्था को, कोल व ब्रूस ने बाल्यावस्था को अनोखा काल कहा है। बयालीसवां प्रश्न है, किसने बाल्यावस्था को मिथ्या एवं परिपक्व, मिथ्या एवं छद्म परिपक्वता का काल कहा है? तो रॉस ने, रॉस ने बाल्यावस्था को मिथ्या एवं छद्म परिपक्वता का काल कहा है। अगला है, प्रारंभिक विद्यालय की आयु की आ, किस अवस्था को कहा जाता है? देखिए बाल्यावस्था का हमारा दो चरण होता है। देखिए आप याद रखिए बाल्यावस्था की हम बात करें तो बाल्यावस्था जो है हमारा दो से बारह वर्ष माना जाता है, जिसमें से दो से छः पूर्व बाल्यावस्था और छः से बारह उत्तर बाल्यावस्था। तो उत्तर बाल्यावस्था में ही जो है इस अवस्था को हम प्रारंभिक विद्यालय की आयु कहते हैं। तो उत्तर बाल्यावस्था जो है हमारी प्रारंभिक बाल्यावस्था, उत्तर बाल्यावस्था प्रारंभिक विद्यालय की आयु होती है, जो कि हमारा छः से बारह वर्ष का समय होता है।
ईबी हरलॉक के अनुसार बाल्यावस्था का काल क्या कितना है? तो तीन से बारह वर्ष के अनुसार ये बाल्यावस्था का काल ईबी हरलॉक ने माना है। चुस्ती की आयु एवं समूह की आयु कौन सी होती है? तो बाल्यावस्था को चुस्ती की आयु एवं समूह की आयु कहते हैं। अगला देखिए, ईबी हरलॉक ने बचपनावस्था किसे माना है? तो दो सप्ताह से दो वर्ष तक बचपनावस्था माना है और तीन वर्ष से बारह अवस्था तक बाल्यावस्था। देखिए बचपनावस्था मतलब यहाँ पर शैशवावस्था यानी कि इन्फेंसी आपका हो जाएगा। चाइल्डहुड एंड सोसाइटी पुस्तक के लेखक कौन है? तो childhood and society Erikson, option number B correct होगा। बाल्यावस्था को काम की प्रसुप्तावस्था किसने कहा है? तो बाल्यावस्था को काम की प्रसुप्तावस्था यहाँ पर हमारे हो जाएंगे जोन्स। किसने कहा है यहाँ पर? तो देखिए बाल्यावस्था को काम की प्रसुप्तावस्था कहा है सिगमंड फ्रॉयड ने। सिगमंड फ्रॉयड का नाम आप याद रखिए। अगला प्रश्न, किस अवस्था में बालकों में नई खोज करने की तथा घूमने की प्रवृत्ति बहुत अधिक बढ़ जाती है? तो उत्तर बाल्यावस्था यानी कि छः से बारह की उम्र में जो है घूमने की आयु जो है प्रवृत्ति बढ़ जाती है उत्तर बाल्यावस्था में। बाल्यावस्था कब से कब तक चलती है? तो छः से बारह वर्ष तक। कब तक चलती है? छः से बारह वर्ष तक, यानी कि बारह वर्ष तक चलेगी बाल्यावस्था। किस काल को मिथ्या परिपक्वता का समय कहा जाता है? तो बाल्यावस्था को, बाल्यावस्था को मिथ्या परिपक्वता का काल कहा जाता है। किस काल को खिलौ-, खिलौनों की आयु कही जाती है? तो देखिए जो पूरे बाल्यावस्था यानी कि दो से छः वर्ष की आयु है, दो पूरे बाल्यावस्था, इसको खिलौनों का काल कहा जाता है। टोली पूर्व अवस्था या प्राग टोली, देखिए आप याद रखिए प्राग टोली, प्राग टोली या टोली पूर्व अवस्था किसे कहा जाता है? तो ये हमारा पूर्व बाल्यावस्था, पूर्व बाल्यावस्था को पूर्व टोली या फिर प्राग टोली अवस्था कहा जाता है। सी ऑप्शन करेक्ट होगा। किस अवस्था में बालिकाओं की लंबाई बालकों से अधिक होती है? तो देखिए बाल्यावस्था में, किस अवस्था में? बाल्यावस्था में जो है बालिकाओं की लंबाई बालकों से अधिक हो जाती है। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। बाल्यावस्था की प्रमुख विशेषताएं क्या हैं? प्रतिस्पर्धा की भावना होती है, बहिर्मुखी प्रवृत्ति होती है, संघ की प्रवृत्ति होती है, ये सभी होते हैं, तो हमारा उपर्युक्त सभी करेक्ट हो जाएगा। छप्पनवा है, बाल्यावस्था में शिक्षा डांट फटकार की अपेक्षा किस पर आधारित होनी चाहिए? प्रेम और सहानुभूति पर आधारित होनी चाहिए। डी ऑप्शन करेक्ट होगा। सत्तावनवां प्रश्न है, बाल्यावस्था में बालक नवीन वातावरण को जानने का प्रयास करता है, किसके कारण? जिज्ञासा की प्रबलता के कारण। बहुत आसान सा है, आप एक बार पढ़ेंगे तो इसका आंसर सही दे पाएंगे। अगला अट्ठावनवां, शारीरिक एवं मानसिक स्थिरता किस अवस्था की महत्वपूर्ण विशेषता है? तो देखिए बाल्यावस्था यानी कि छः से बारह वर्ष की उम्र में जो है बालक में शारीरिक और मानसिक स्थिरता जो है हो जाती है, तो हमारा यहाँ पर बाल्यावस्था ही करेक्ट होगा। अंग्रेजी भाषा की एडोलेसेंस शब्द का हिंदी में अर्थ क्या होता है? तो एडोलेसेंस शब्द का हिंदी में अर्थ होता है किशोरावस्था। देखिए किशोरावस्था की जो आयु है वो बारह से अठारह वर्ष मानी जाती है। किशोरावस्था से आपके कम से कम पाँच से दस प्रश्न जरूर बनेंगे, इसको आप जरूर देखिएगा। तो साठवां प्रश्न है, तनाव एवं संघर्ष यानी कि स्ट्रेस एंड स्ट्रेन की आयु कहते हैं। तनाव एवं संघर्ष, तनाव एवं तूफान की आयु जो है हमारी किशोरावस्था आ गई। सी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा।
किशोरावस्था की समयावधि क्या है? तो बारह से अठारह वर्ष जो है हमारी किशोरा यानी कि एडोलेसेंस की समयावधि हो जाएगी। अगला है बासठ, किशोरों में द्वंद्व उभरने का प्रमुख कारण क्या है? तो किशोरों में जो द्वंद्व उभरने का प्रमुख कारण होता है कि अवसरों की प्रतिकूलता के कारण, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। वीर पूजा की अवस्था क्या है? किशोरावस्था में जो है वीर पूजा की अवस्था हो जाएगी, सी करेक्ट हो जाएगा। अत्यंत द्रुत एवं तीव्र विकास का काल कौन सा होता है? देखिए पूर्व बाल्यावस्था, जो पूर्व बाल्या पूर्व किशोरावस्था होता है, इसमें अत्यंत द्रुत एवं तीव्र गति से विकास होता है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। एडोलेसेंस पुस्तक के लेखक कौन है? तो स्टेनले हॉल। स्टेनले हॉल ने जो है एडोलेसेंस पुस्तक लिखी है। किसने? स्टेनले हॉल ने एडोलेसेंस नामक पुस्तक लिखी है। तो यहाँ पर याद रखिए, देखिए स्टेनले हॉल से आपके क्वेश्चन और बनेंगे। स्टेनले हॉल से क्या बनेगा कि स्टेनले हॉल को ही जो है शिक्षा मनोविज्ञान की इन्होंने ही औपचारिक आधारशिला रखी थी। कब? शिक्षा मनोविज्ञान की औपचारिक आधारशिला अठारह सौ नवासी में स्टेनले हॉल ने ही रखी थी और स्टेनले हॉल ने ही एडोलेसेंस नामक पुस्तक भी लिखी थी। इनका नाम मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाएगा। किल पैट्रिक ने जो है बाल्यावस्था को प्रतिद्वंदता का काल कहा है, ये बात याद रखिए, यहाँ से भी प्रश्न बनेंगे। और रॉस ने क्या कहा है? रॉस ने कहा कि किशोरावस्था जो है शैशवावस्था की पुनरावृत्ति है, ये रॉस का कथन है। अगला है छाछठ नंबर, किस अवस्था में दिवा स्वप्न में विचरण करने की प्रवृत्ति होती है प्रबल? तो ये होता है किशोरावस्था में जो है दिन में हम सपने देखना शुरू कर देते हैं, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला है किशोरावस्था शैशवावस्था की पुनरावृत्ति। देखिए मैंने अभी आपको बताया, तो किशोरावस्था शैशवावस्था की पुनरावृत्ति ये कहना है रॉस का, रॉस का। किलपैट्रिक का प्रतिद्वंद्विता का सिद्धांत बार बार आप याद करिए। क्रो एंड क्रो ने क्या कहा था कि जो क्रो एंड क्रो ने कहा था कि जो विकास है वो जन्म से वृद्धावस्था तक होती रहती है, ये कहा है क्रो एंड क्रो ने। अगला है किशोरावस्था प्रारंभ होती है कहाँ से? बारह वर्ष की आयु से प्रारंभ होती है और अठारह वर्ष की आयु तक किशोरावस्था चलती है। उनहत्तर नंबर है किस अवस्था में बालक अपने समवयस्क समूह में के सक्रिय सदस्य हो जाते हैं? तो ये किशोरावस्था में हो जाते हैं, डी ऑप्शन करेक्ट होगा। शर्म तथा गर्व जैसी भावनाओं का विकास किस अवस्था में होता है? तो ये किशोरावस्था में। शर्म भी में आती कभी कभी, कभी कभी गर्व भी होता है, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला है किस काल को जीवन का परिवर्तन काल, बसंत काल और अप्रसन्नता काल का काल कहा जाता है? तो देखिए किशोरावस्था में ही जो है जीवन में परिवर्तन आते हैं, बसंत काल भी वही है और अप्रसन्नता का काल भी किशोरावस्था ही है। शारीरिक विकास नहीं, देखिए दौड़ना, साइकिल चलाना और चलना शारीरिक विकास है, लेकिन मुस्कुराना जो क्या है ये संवेदनाओं का विकास है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। किशोरावस्था की प्रमुख विशेषता नहीं है। देखिए किशोरावस्था में संवेगों का आधिक्य होता है, कल्पना की बहुलता होती है, समायोजन का अभाव होता है, संग्रह की संग्रह की प्रवृत्ति नहीं होती। देखिए जो संग्रह जो संग्रह की प्रवृत्ति है ये बाल्यावस्था की विशेषता है। अगला प्रश्न देखिएगा, चौहत्तर नंबर प्रश्न है कि किशोरावस्था को जीवन का सबसे कठिन काल किसने माना है? तो किलपैट्रिक ने ही कठिन काल माना है, तो किलपैट्रिक ने माना है जीवन का सबसे कठिन काल किशोरावस्था को। अगला प्रश्न है आत्मसम्मान की भावना का लक्षण क्या प्रकट करती है? देखिए किस अवस्था में प्रकट होती है? तो किशोरावस्था में जो है हमारे अंदर आत्मसम्मान की भावना जो है प्रकट होती है, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला है सर्वाधिक गहन एवं जटिल समाजीकरण काल कौन सा है? तो सर्वाधिक गहन एवं जटिल समाजीकरण जो काल है वो हमारी किशोरावस्था ही होती है, बारह से अठारह वर्ष के बीच में।
वैयक्तिक भिन्नता का प्रमुख आधार क्या है, यानी कि जो इंडिविजुअल डिफरेंस है इसका बेस क्या है? तो सामाजिक स्थिति, आर्थिक स्थिति, वंशानुक्रम या फिर बौद्धिक श्रेष्ठता। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हमारा हो जाएगा, देखिए तो सही आंसर क्या हो जाएगा हमारा, वंशानुक्रम जो है यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, वैयक्तिक भिन्नता की अवधारणा ने किस शिक्षण विधि को जन्म दिया है? तो इसने जन्म दिया है डाल्टन विधि को, ए ऑप्शन करेक्ट होगा। अगला, एक व्यक्ति को एक दूसरे व्यक्ति से अंतर, देखिए एक व्यक्ति का दूसरे व्यक्ति से अंतर एक सार्वभौमिक घटना जान पड़ती है, यह कथन किसका है? तो यह कथन है टायलर का। अगला है, एक ही व्यक्ति का अपनी दो योग्यताओं या शील गुणों में भिन्न होना समझा जाता है क्या? तो देखिए जब एक व्यक्ति अपने ही दो गुणों में भिन्न हो उसे हम अंतःवैयक्तिक भिन्नता कहते हैं। क्या कहते हैं? अंतःवैयक्तिक भिन्नता, सी ऑप्शन करेक्ट होगा। वैयक्तिक भिन्नता के कारण क्या है? तो वैयक्तिक भिन्नता के जो हमारे कारण हो जाएंगे वंशानुक्रम और वातावरण, हेरिडिटी और इन्वायरमेंट। अगला है, स्कूली बच्चों में वैयक्तिक भिन्नताएं किस रूप में पाई जाती हैं? मानसिक, रुचि, शारीरिक, उपर्युक्त सभी। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, वैयक्तिक भिन्नता, वैयक्तिक भिन्नता का स्वरूप बहुत जटिल एवं बहुआयामी है, यह कथन किसका है? तो बहुआयामी और बहुत जटिल ये कथन है स्किनर का। Option number D Skinner correct answer हो जाएंगे। अगला है चौरासी नंबर, वैयक्तिक भिन्नता के आधार पर पार्क हर्स्ट ने बालकों की शिक्षा की पद्धति दी है कौन सी? तो देखिए जहाँ पर आएगा नाम वैयक्तिक भिन्नता का और यहाँ पर हमारी डाल्टन विधि ही सही होगी, तो डाल्टन विधि ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। वैयक्तिक भिन्नता के प्रकार हैं शारीरिक भिन्नता, मानसिक भिन्नता, संवेगात्मक भिन्नता, तीनों जो है वैयक्तिक भिन्नता के अंतर्गत आते हैं, तो डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। यदि एक ही विषय को एक ही तरीके से तथा एक ही समय पर दो व्यक्ति सीखते हैं तो भी उनके धारण करने की क्षमता अलग अलग होती है, यह किसके कारण होती है? तो यह जो है धारणा की किसके कारण हो जाएगी? धारणा की भेदीय दर के कारण हो जाएगी, धारणा की भेदीय दर, ऑप्शन नंबर ए। अगला है सतासी, निम्नलिखित कारण वैयक्तिक भिन्नता है, यानी कि निम्नलिखित के जो कारण हैं वो वैयक्तिक जो नीचे सभी कारण लिखे हुए वैयक्तिक भिन्नता के हैं, किसके सिवाय? तो देखिए आयु एवं बुद्धि, वंशानुक्रम और वातावरण सभी बौद्धिक वैयक्तिक भिन्नता के कारण है, लेकिन जो शिक्षा व्यवस्था है ये वो नहीं है, तो ऑप्शन नंबर ए हमारे यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला है अट्ठासी, व्यक्तिगत शिक्षार्थी एक दूसरे से किस आधार पर भिन्न होते हैं? तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा कि विकास की दर में भिन्न होते हैं। नवासी नंबर है, बालकों की विभिन्नताएं प्रेरणा, बुद्धि, परिपक्वता, वातावरण संबंधी उद्दीपकों की विभिन्नता का परिणाम होती है, यह कथन किसका है? तो ये कथन गैरिसन का है। ऑप्शन नंबर हमारा ए गैरिसन करेक्ट हो जाएंगे। नब्बे नंबर है, एक व्यक्ति की योग्यता का दूसरे व्यक्ति की योग्यता से भिन्न होना क्या है? तो इसे हम कहेंगे अंतर्वैयक्तिक। देखिए जब एक व्यक्ति के आपस में ही दो गुण भिन्न होते हैं उसे हम अंतः कहेंगे, अंतःवैयक्तिक। लेकिन जब एक व्यक्ति का गुण दूसरे व्यक्ति से भिन्न है तो उसे अंतर्वैयक्तिक। देखिए थोड़ा सा चेंज है बस, अंतःवैयक्तिक और अंतर्वैयक्तिक। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। इक्यानवे नंबर देखिए क्या है, जब दो या दो से अधिक व्यक्ति शारीरिक, मानसिक, संवेगात्मक एवं अन्य चीज़ों में एक दूसरे से भिन्न होते हैं तो उनमें पाई जाने वाली भिन्नता क्या कहलाती है? तो हमारे इस प्रश्न का क्षेत्र क्या हो जाएगा, उसे हम कहेंगे व्यक्तिगत भिन्नता।
बानवे नंबर प्रश्न है, वैयक्तिक भिन्नता का कारण नहीं है। तो देखिए इसमें जो परिवार है वह वैयक्तिक भिन्नता का कारण नहीं है। तिरानवे नंबर है, वैयक्तिक भिन्नता के आधार पर किया जा सकता है किसका, क्या किया जा सकता है? कार्य का सीमित आकार, पाठ्यक्रम का निर्माण, व्यक्तिगत शिक्षण की व्यवस्था, ये सभी किए जा सकते हैं। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। अगला देखिए चौरानवे, शिक्षण कराते समय सामान्य कक्षा कक्ष में शिक्षक का सर्वाधिक ध्यान किस मनोवैज्ञानिक तत्व पर होना चाहिए? तो उसका ध्यान जो है वैयक्तिक भिन्नता पर होना चाहिए। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। पंचानवे नंबर प्रश्न है, वैयक्तिक भिन्नता के अध्ययन की विधि नहीं मानी जा सकती है कौन सी? तो देखिए यहाँ पर हमारा हो जाएगा परिपक्वन, ऑप्शन नंबर डी। छियानवे नंबर प्रश्न है, राम प्रत्येक पाठ को शीघ्र सीख लेती, लेता है जबकि श्याम उसी पाठ को सीखने में अधिक समय लेता है, यह क्या दर्शाता है? तो यह वैयक्तिक भिन्नता को ही दर्शाता है कि वह अलग, नहीं कि दो व्यक्ति अलग अलग जो है दोनों के धारण करने की क्षमता अलग है। अगला है, व्यक्तियों में एक दूसरे से भिन्नता का कारण क्या होता है? तो व्यक्तियों में वंशानुक्रम एवं वातावरण के बीच अन्योन्य क्रियाकरण जो है दोनों में सीखने की अलग अलग जो है क्षमता होती है। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अट्ठानवे है, वैयक्तिक भिन्नता का आशय क्या है? तो कोई दो व्यक्ति शारीरिक, मानसिक योग्यता व संवेगात्मक दशा में समान तथा एक जैसे नहीं होते हैं, इसी को हम वैयक्तिक भिन्नता कहते हैं। निन्यानवे नंबर प्रश्न है, छात्र वैयक्तिक भिन्नता प्रदर्शित करते हैं, अतः शिक्षक को क्या करना चाहिए? अतः शिक्षक को सीखने के विविध अनुभवों को उपलब्ध कराना चाहिए। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। और आज का हमारा अंतिम प्रश्न है, वैयक्तिक भिन्नता के मिलान के संबंध में एक शिक्षक की भूमिका होनी चाहिए, कैसी होनी चाहिए? तो देखिए व्यक्ति के दृष्टिकोण, अभिरुचि एवं योग्यता को जानने का प्रयास करना चाहिए तथा व्यक्ति आधारित पाठ्यक्रमों को उनकी आवश्यकता अनुसार जानने की कोशिश करना चाहिए। तो ए और बी दोनों हमारे करेक्ट हो जाएंगे। तो देखिए इस वीडियो में हमने जो है यूनिट फर्स्ट के सौ क्वेश्चन, देखिए आप सौ क्वेश्चन आपने सॉल्व किए, इसमें से आपके बीसों क्वेश्चन जो है आने के पूरे पूरे चांस रहेंगे कि देखिए एग्जामिनर कहाँ से क्वेश्चन बनाएगा, टॉपिक तो यही है, इसी में से आपके सारे क्वेश्चन मिल जाएंगे, बिल्कुल कंफ्यूज मत होइए, पूरे पढ़िए। और बाकी यूनिट टू, थ्री और फोर भी जो है मैं सारे क्वेश्चन पार्ट करवा दूंगा, तो इसलिए वीडियो को शेयर करिए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। वीडियो कैसा लगा आप जरूर बताइएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।